हेलो फ्रेंड, नमस्कार। आज हम आपके साथ एक रेमेडी शेयर करने जा रहे हैं, जैसे कि कई बार गला ख़राब हो जाता है, जुकाम होता है और खांसी बहुत ज़्यादा हो जाती है सर्दियों के दिनों में, तो उसके लिए ये एक होममेड रेमेडी है जो दूध और बेसन से ये बनती है। ये बहुत ही ज़्यादा healthy, tasty और कोल्ड में तो ये एक रामबाण इलाज है। तो चलिए इसे बनाना हम शुरू करते हैं।
अब रेसिपी बनाने के लिए मैंने कढ़ाई गर्म होने के लिए रख दी है। इसमें हम एक चम्मच घी डालेंगे। घी सिर्फ एक ही चम्मच डालना है, क्योंकि हम यहाँ पे एक कप दूध यानी कि 250 ग्राम दूध से ये रेसिपी बना रहे हैं। बहुत ज़्यादा घी नहीं डालना इसमें। यहाँ पे मैंने एक चम्मच बेसन लिया है, एक चम्मच घी लिया है, एक चम्मच बेसन लिया है। अब लो फ्लेम पे हमने इसे भूनना है। फ्लेम बिल्कुल लो होना चाहिए, हाई फ्लेम नहीं करना है। अगर फ्लेम हाई हुआ तो बेसन एकदम से जल जाएगा और इसका जो कच्चापन है, इसका टेस्ट है कच्चे का, वो रह जाएगा इसके अंदर। आपने सिर्फ बेसन को लो फ्लेम पे चलाते हुए भूनना है। अगर आप ज़्यादा लोगों के लिए बना रहे हैं तो उस हिसाब से आप इसमें बेसन ऐड कर सकते हैं। जैसे एक कप दूध के लिए हम एक छोटा चम्मच बेसन का यूज़ कर रहे हैं। जब इसमें फ्लफीनेस आ जाएगी थोड़ी सी, तब इसके अंदर हमने दूध डालना है। अब देखिए मैंने इसके अंदर टू पिंच के करीब हल्दी डालनी है। हल्दी एंटीबायोटिक का काम करती है। हल्दी पीना दूध के अंदर डालकर बहुत ही अच्छा माना जाता है और हेल्थ के लिए तो ये बहुत ही अच्छा होता है, बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। हल्दी वेट लॉस करती है, खांसी जुकाम में आपको फ़ायदा देती है, इम्यून सिस्टम को हाई करती है। हल्दी खाना हेल्थ के लिए बहुत अच्छा होता है। तो हम इसे इसके अंदर दो से तीन पिंच डालकर पका लेंगे। अब हमने फ्लेम बिल्कुल लो किया हुआ है, इसीलिए ये धीरे धीरे पक रहा है। इसको आपने बिल्कुल छोड़ना नहीं है, नहीं तो ये बीच बीच में से जल जाएगा और कहीं से कच्चा रह जाएगा। इसी तरह आपने चलाते हुए इसको भूनना है। आपको अभी लग रहा होगा कि बेसन बिल्कुल थोड़ा सा डाला है, लेकिन इस दूध में इतना ही बेसन डाला जाता है। इसको पंजाबी में शीरा बोलते हैं, या हमारे यहाँ तो शी, इसको शीरा बोला जाता है। ये तकरीबन तकरीबन सर्दियों में तब बनाया जाता है जब किसी को खांसी, गला ख़राब हो, जुकाम हो, तो उन दिनों में ये बनाकर उसे पेशेंट को दिया जाता है। नॉर्मल में भी आप इसे पी सकते हो। और इसको पीने के बाद एक घंटे तक आपने पानी नहीं पीना होता है। एक घंटे तक पानी ना पिएं और इसे पीकर आप लेट जाएं, थोड़ी देर के लिए रेस्ट करें और ये आपको बहुत जल्दी खांसी और जुकाम से रिलीफ मिलेगा। गला तो आपका एक बार पीने में ठीक हो जाएगा। अब देखिए बेसन हमारा अच्छी तरह भुन गया है। अब इसमें हमने दूध डालना है। मेरे पास ढाई सौ एम एल दूध है।
अब इसे हम अच्छी तरह चलाएँगे। बेसन को आपने इसके अंदर अच्छी तरह घोल लेना है। अब जैसे ये पकेगा तो इसका कलर चेंज हो जाएगा। अभी थोड़ा आपको वाइट लग रहा होगा तो ये पकने के बाद येलो कलर का हो जाएगा। फ्लेम को अब थोड़ा मीडियम कर देते हैं। पहले हमने बिल्कुल लो किया हुआ था। अब देखिए जब ये पकना शुरू हो गया है, इसके अंदर थोड़े से काजू, बादाम और पिस्ता मैंने बिल्कुल बारीक चॉप कर लिया है, इसके अंदर डाल देते हैं। और यहाँ पे किशमिश डालनी है इसके अंदर। किशमिश डालने से इसका टेस्ट भी अच्छा हो जाएगा। अब जब किशमिश उबल चुकी है दूध में काफ़ी अच्छी तरह, आप देखिए इसका कलर कितना अच्छा आ गया है। अब इसके अंदर हम गुड़ डालेंगे। एक चम्मच गुड़ को मैंने तोड़ लिया है अच्छी तरह, तोड़कर इसको डाल रहे हैं। अगर आप गुड़ को पसंद नहीं करते हो तो आप इसमें चीनी डाल सकते हैं। गुड़ और किशमिश डालने के बाद आप इसे दो मिनट तक पका लें ताकि किशमिश का जो असर है वो भी निकल जाए और गुड़ भी अच्छी तरह घुल जाए। उसके बाद ये दूध हमारा रेडी है बनकर और इसे फिर हमने सर्व करना है। आप इसके अंदर केसर भी डाल सकते हैं, उससे इसका फ्लेवर और भी अच्छा आ जाएगा। अगर कई लोग गुड़ को पसंद नहीं करते हैं तो यहाँ पे चीनी डाल सकते हैं, शक्कर डाल सकते हैं, वो आपकी चॉइस रहेगी। लेकिन जब हम सर्दियों के लिए कोई गर्म चीज़ बनाते हैं तो उसके अंदर गुड़ डाला जाए तो ज़्यादा अच्छा रहता है। लीजिए ये अब पकना शुरू हो गया है। अब दो मिनट लो फ्लेम पे इसे पका लेंगे, फिर इसे सर्व कर लेंगे। अब लीजिए दूध हमारा बनकर तैयार हो गया है और थोड़ा सा ठंडा भी हो गया है। बहुत ज़्यादा ठंडा इसे नहीं करना है आपने, इसे गर्मा गर्म ही सर्व किया जाता है। और अब हम इसे किसी गिलास में, कटोरी में, जैसे आपका दिल करे परोस के दीजिए। और ये बहुत ही यमी tasty दूध बनकर तैयार हुआ है। ये आपकी बॉडी को बहुत गर्माहट देगा। किशमिश भी आप इसके अंदर डाल दें और किशमिश को आप चम्मच की हेल्प से खा सकते हैं। अब लीजिए दूध हमारा बनकर तैयार हो गया है, हमने इसे सर्व कर दिया है। अब हम इसके ऊपर से थोड़ा सा पिस्ता डाल देते हैं कटा हुआ, और इसके ऊपर से डाल देते हैं एक तो धागे केसर के, और फिर देखिएगा इसका जो लाजवाब टेस्ट आएगा। लीजिए हमारा बेसन वाला मसाला दूध बनकर तैयार हो गया है। आप इसे बनाइए और अपने घर में किसी को भी बना के दीजिए। एक बार आप पिलाएंगे तो उनको बार-बार इसको पीने का मन करेगा और ये हेल्थ के लिए बहुत ही अच्छा होता है। और आपको अगर यह तरीका पसंद आया हो और अगर आपको पहले से पता हो तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर शेयर कीजिएगा। आगे हम किसी नई रेसिपी के साथ मिलते हैं, तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर।